बदलते मौसम में सर्दी खांसी का होना आम बात है। ऐसे में ये moringa soup आपको ज़रूर राहत देगा। यह विटामिन सी युक्त सूप है और शरीर की इम्यूनिटी को भी बनाए रखता है। और जब आपको पता चलेगा कि यह कुकर की एक विशिल में ही बन जाता है तो इसे बनाना और भी इजी हो जाएगा। चलिए बना लेते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएँ, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
इसे बनाने के लिए मैंने चार moringa की फली ले ली हैं। इसे moringa, drumstick, Sahjan फली आप जिस भी नाम से जानते हैं, कहते हैं। हमें इसकी नरम फलियों का ही यूज़ करना है। यह ऊपर से थोड़ी हार्ड होती हैं, जिसे हमें छील लेना है। इसकी टिप को काट कर अलग कर देंगे। अब इसके टुकड़े काट लेने हैं। टुकड़े छोटे बड़े कैसे भी कर लें। अब एक टुकड़े को लेंगे और उसे छील लेना है। चाकू से ऊपर से थोड़ा सा कट लगाएँगे और नीचे की तरफ खींचते हुए इसका छिलका निकाल लेंगे। इसी तरह फली को चारों तरफ से छील लेना है। मैंने इसके थोड़े बड़े पीस बनाए हैं, इसीलिए एक बार में पूरी फली का छिलका नहीं निकला है। इसीलिए इसकी दूसरी साइड से भी हम छिलका निकाल लेंगे। हमें इसी तरह की स्टिक मिल जाएगी। इसी तरह से हम सभी टुकड़ों को छील कर रख लेंगे। सभी drumstick छील कर रख ली हैं। देखिए इसमें कितने छिलके निकल गए हैं, इन्हें फेंक देंगे। अब इन फलियों को बॉईल कर लेना है। इस सूप को बनाना बहुत ही आसान है। धुली हुई साफ फलियों को प्रेशर कुकर में डाल देंगे। अब इसमें दो ग्लास पानी के डाल दें। इसमें हमें कोई मसाले यूज़ नहीं करने हैं। बस इसी तरह से प्रेशर कुकर बंद करेंगे और एक विशिल लगा लेनी है। लीजिए विशिल भी आ गई है। इसे ठंडा होने दें। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो इसे चेक कर लें। देखिए ये sticks काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं। अब इसे छलनी से छान लेना है। किसी भी स्ट्रेनर में इनको डाल दें। Sticks को हम थोड़ा सा मल लेंगे, जिससे sticks का जो पल्प है वो सूप में आ जाएगा। अब जो ये बची हुई sticks हैं इन्हें बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। इनके छोटे-छोटे टुकड़े कर लें। आलू या मटर कोई भी सब्जी डालकर इसकी सब्जी बना लें या फिर इन्हें ऐसे ही दांतों से चूस कर खा लें। सूप में मैंने कुछ बीन्स, गाजर बारीक बारीक काट कर डाल दिए हैं। आप इसमें कॉर्न, गोभी, ब्रोकली आदि कुछ भी यूज़ कर लें। टेस्ट के अनुसार नमक और काली मिर्च डाल दें। अब इसे एक मिनट के लिए बॉईल कर लेना है और गर्मा-गर्म सर्व कर दें। कुछ और बारीक कटी हुई सब्जियां और हरे धनिए की पत्तियों से गार्निश कर लें। इसमें सब्जियों की क्रंचीनेस बहुत अच्छी लगती है। इसका और टेस्ट बढ़ाने के लिए थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल दें। यह पूरी तरह से ऑप्शनल है। यह सूप सर्दी और खांसी में बहुत ही आराम देता है। इसमें काफ़ी मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाता है। आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर देखें, ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। जल्दी ही मिलते हैं कुछ और नई रेसिपीज़ के साथ।